भाग्य रेखा का समापन या समाप्ति। एक हाथ शेयर करना पड़ेगा। फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, गुरु पर्वत पर भाग्य रेखा समाप्त हो रही हो तो जातक को जीवन में विशिष्ट सम्मान और उच्च पद प्राप्त होगा। इस तरह से निकल के गुरु पर्वत में जाके खत्म होती है, ठीक है। स्पेशली ये जो है विदेश यात्रा को भी दिखाती है, जैसे जॉन सर कह रहे थे कि ये रेखा भाग्य रेखा अगर गुरु पर्वत में जाके एंड होती है तो ये विदेश में जाकर ज्यादा सक्सेसफुल होते हैं, विदेश में जाकर अपना प्रभाव बनाने वाले होते हैं। लेकिन अगर इंडिया में भी रहे तो भी ऐसे लोग विशिष्ट लोग होते हैं और उच्च पदस्थ होते हैं, किसी स्पेशल जगह पर स्पेशल पोजीशन पे होते हैं। मतलब ये रेखा, ये भाग्य रेखा बहुत अच्छा माना जाता है। एक, एक वर्ड में कहा जाए ये भाग्य रेखा काफी शुभ माना जाता है कि अगर चंद्र पर्वत से निकल के बृहस्पति पर्वत में जाके खत्म हो तो। थोड़ा ज्यादा ही पतला हो रहा है, दिख रहा है सर? जॉन सर दिख रहा है ना फोन में?
हाँ हाँ।
इस तरह का। सेकंड रेखा कहते हैं शनि पर्वत पर भाग्य रेखा समाप्त हो रही हो तो जातक संपूर्ण जीवन सौभाग्यशाली होता है। अब यहाँ पर समझने वाली बात है, बस एक ही चीज का ध्यान रखें कि भाग्य रेखा जो है वो बिल्कुल शुद्ध और साफ होनी चाहिए, कोई भी कट नहीं होना चाहिए। इस तरह पे से शनि पर्वत पे जाके स्ट्रेट जाके खत्म हो, कहीं से भी कोई कट ना निकले, तो ये बहुत ज्यादा सौभाग्यशाली होता है ऐसा व्यक्ति। एक्चुअली ऐसा व्यक्ति जो है ना अपना पूरा जीवन जॉब करने में बिताता है। ये बहुत स्टेबल नौकरी करते हैं और लगातार किसी एक कंपनी में काफी लंबे समय तक रहते हैं। गवर्नमेंट जॉब हो गया तो बहुत अच्छी बात है, अगर प्राइवेट जॉब भी करते होंगे तो ये ज्यादा वो नहीं बदलते, क्या कहते हैं उसको, कंपनीज नहीं बदलते, वो बहुत कंसिस्टेंट रहते हैं अपने काम के प्रति और वहाँ लगातार एक जैसा एक ही कंपनी में काम करते रहते हैं और उनके पास लंबा लंबा एक्सपीरियंस होता है। <clears throat> जब ये काफी पुराने जब किसी कंपनी में हो जाते हैं और जब ये छोड़ने की बात करते हैं तो कंपनी के स्टाफ इनको छोड़ना भी नहीं चाहते, कंपनी के मालिक जो होते हैं। सूर्य क्षेत्र पर भाग्य रेखा समाप्त हो रही हो तो जातक को जीवन में धन और यश की प्राप्ति होती है। सूर्य क्षेत्र मतलब सन माउंट के की ओर इंडिकेट करता हुआ जाए।
कैसे?
ने कहा कट नहीं होना चाहिए, अगर एक दो कट माइनर से हो तो वो फिर वो चीज ऑथेंटिसिटी नहीं रहती कि मतलब लकी रहेंगे या नहीं रहेंगे।
जहां पर कट होगा पर्टिकुलर उस टाइम पीरियड के दौरान उसको समस्या होगी, प्रॉब्लम रहेगी,
ओके, बट अदरवाइज तो फिर ये जो कॉन्सेप्ट है
अदरवाइज सही रहेगा।
तो।
अगर भाग्य रेखा इस प्रकार से टर्न लेकर इस तरह से या इस तरह से टर्न लेकर शनि पर्वत में इस तरह से सूर्य पर्वत की ओर घूम जाती है, ठीक है, नॉर्मली अगर इधर से टर्न ले तो ये सूर्य रेखा में ज्यादा इफेक्ट देगा, लेकिन अगर शनि पर्वत की ओर जाकर फिर सूर्य पर्वत की ओर टर्न ले लेता है तो ये क्या देता है, धन और यश। धन तो देता ही है, यश की प्राप्ति ऐसे लोगों को ज्यादा होती है, फेमस, फेम होते हैं, फेम मिलता है इनको, काफी फेमस होते हैं ऐसे लोग, अपने काम में काफी ज्यादा फेमस होते हैं, मतलब एक तरह से एक्सपर्ट होते हैं, इनका इनका प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा होता है। कोई शाखा कन्वर्ट टर्न होकर इस तरह से बुध पर्वत की ओर मुड़ जाए, या थोड़ा सा और टर्निंग पॉइंट निकालते हैं ऐसे, देखो सूर्य की ओर मुड़ने वाली और बुध की ओर मुड़ने वाली भाग्य रेखा बहुत रेयर देखने को मिलती है, मतलब ना के बराबर। बुध और सूर्य वाला तो zero point zero one percent हाथों में देखा है, ऐसा रेगुलर हाथ में नहीं दिखता है, बहुत रेयर हाथ होते हैं। <clears throat> बुध पर्वत पर जाने वाली रेखा जातक को विज्ञान और व्यापार के क्षेत्र में सफलता देती है। ये विज्ञान और व्यापार के क्षेत्र, ऐसे लोग काफी जुगाड़ू भी होते हैं, ठीक है, और ये लोग रिसाइकिल में भी जाते हैं, रिसाइकिल वाले काम में, वेस्ट मटेरियल को अच्छे से रिसाइकिल करना भी इनको पता होता है, या साधन का सदुपयोग करना, किसी भी चीज को सही से उसका यूज करवाना, ये भी जानते हैं। इसलिए ये लोग जुगाड़ू प्रकृति के होते हैं और सब इनको विज्ञान या साइंस की ओर ज्यादा उनका रुझान होता है। मंगल क्षेत्र पर भाग्य रेखा समाप्त हो रही हो तो जातक के जीवन में संघर्ष होता है। मंगल क्षेत्र अंदरूनी मंगल में इस तरह से घूम जाए अंदरूनी मंगल की ओर, ठीक है, रक्षात्मक मंगल की ओर अगर ये मुड़, मुड़ जाता है तो ऐसा व्यक्ति का जीवन संघर्षपूर्ण होता है। बहुत सिंपल सा लॉजिक ये बैठता है कि ऐसे लोग आर्मी, सिक्योरिटी या ऐसे बैकग्राउंड से होते हैं। आप देखिएगा जितने भी डिफेंस, डिफेंस सेक्टर के लोग हैं जो अच्छे ऊंचे पोस्ट में, उनके लिए नहीं, जो मीडियोकर है, मिडिल वाले पोस्ट में रहते हैं, स्पेशली जो लोग जवान होते हैं, ठीक है, सैनिक, उनकी हालत कैसी होती है? हमें तो लगता है भाई सरकारी नौकरी हो गई है, बड़े आराम से रह रहे हैं, महीने का सैलरी मिल जाता है, लेकिन कोई आराम से नहीं रहता, कोई खुश नहीं होता, क्योंकि कभी-कभी ड्यूटी इनके इतनी ज़्यादा बेकार होती है कि मतलब वो वो संघर्षपूर्ण जीवन ही कहा जाए। आठ घंटे का शिफ्ट होता है, लेकिन उस आठ घंटे के शिफ्ट में पूरा जिसको कहते हैं तेल निकालने वाली हालत होती है। स्पेशली बॉर्डर बीएसएफ में तो बहुत ज़्यादा ही होती है। हृदय रेखा पर भाग्य रेखा समाप्त हो रही हो तो जातक को जीवन में अपने प्रेम संबंधों से भाग्यहीन भाग्य हानि झेलनी होगी। सिर्फ़ प्रेम संबंधों में नहीं कहेंगे, अगर इस तरह से हृदय रेखा जाकर, सॉरी, भाग्य रेखा जाकर हृदय रेखा के नीचे रुक जाती है और हृदय रेखा इसके आगे नहीं बढ़ रही है, यहीं पे खत्म हो गई है, तो ये ये अच्छा नहीं माना जाता। यहाँ पर ये वो टाइम होता है जहाँ पर इंसान को प्यार वाला धोखा लगता है और उस वजह से वो काफी ज्यादा दुखी होता है। लेकिन अगर ये रेखा आगे बढ़ जाती है, कंटिन्यू हो जाती है, तो कुछ समय के लिए वो आदमी सैड हो सकता है, लेकिन आगे फिर वो चीजों को अंडरस्टैंड करके आगे बढ़ जाता है, ज्यादा दिनों तक वो नहीं रहता। और भाग्य हानि वाली बात जो है, इतनी भी ज्यादा भाग्य हानि नहीं होती है, उनका जो है फाइनेंशियल कंडीशन ठीक ठाक रहता है, बट एक बहुत बड़ा लॉस होता है, मेंटल उनको ट्रॉमा लगता है उस पर्टिकुलर टाइम में। मस्तिष्क रेखा पर भाग्य रेखा समाप्त हो रही हो तो जातक मस्तिष्क के किसी गलत निर्णय के कारण भाग्यहीन होता है। मस्तिष्क रेखा के नीचे जाके भाग्य रेखा सीधा आके यहाँ पे रुक जाए तो ऐसा व्यक्ति क्या गलती करता है मैं बताता हूँ। स्पेशली पैसों के मामले में ऐसा व्यक्ति जॉब छोड़ देता है, अचानक से जॉब छोड़ देता है, फिर बोलता है मैं बिजनेस कर लूंगा या फिर कोई दूसरा नया जॉब जॉब ढूंढ लूंगा। लेकिन ये जॉब जो अचानक छोड़ने का इनका जो डिसीजन होता है बड़ा खतरनाक होता है। अगर भाग्य रेखा आगे कंटिन्यू नहीं है या बगल से कोई दूसरी भाग्य रेखा नहीं निकल रही है या भाग्य रेखा आगे से बहुत पतली निकल रही है, तो ऐसे व्यक्ति को जो इतना मेजर डिसीजन लेने की वजह से बहुत अफसोस होता है। अगर पतली भाग्य रेखा निकलती है तो जॉब मिल जाता है, लेकिन पहले जैसा जॉब नहीं मिलता है। और अगर सिमिलर थिकनेस के साथ उसके बगल से निकलती है तो ऐसे व्यक्ति को किसी दूसरे स्ट्रीम में जॉब मिलता है, मतलब जिस स्ट्रीम में वो कर रहा होता है वैसा नहीं मिलता, किसी दूसरे स्ट्रीम में मिलता है, लेकिन उसमें अच्छी सैलरी वैलरी होती है, लेकिन इसको थोड़ा संघर्ष करना पड़ता है शुरू में, फिर से पूरा स्ट्रीम चेंज करने की वजह से। या फिर ऐसे लोगों का स्थान परिवर्तन भी हो जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पेज में आ जाइए, 156 भाग्य रेखा की अन्य स्थितियों में बताया गया है। यदि हथेली में भाग्य रेखा ना हो तो जातक का संघर्षपूर्ण जीवन होगा। यह बड़ा ऑड है।
ऐसा मैंने हाथ नहीं देखा है जो भाग्य रेखा में नहीं हो, थोड़ा सा भी हो तो होता है, ठीक है। एक सिर्फ एक हाथ मेरे पास है, उसका वीडियो भी आपको यूट्यूब में मिल जाएगा। एक सीमेंस लाइन है और इस तरह से लाइफ लाइन है, बस एक हाथ ऐसा है मेरे पास जो बिल्कुल एकदम ऐसे ही ड्रॉ किया हुआ है, उसके पास वो भाग्य रेखा नहीं है। अदरवाइज भाग्य रेखा ऑलमोस्ट 95 से 97% के हाथ में भाग्य रेखा मिलेगा ही आपको। संघर्षपूर्ण होता है, हाँ संघर्षपूर्ण होता है, लेकिन उसके लिए ऐसा नहीं होता कि इम्पॉसिबल कोई चीज होती है। उसके जीवन में भी बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी रहती है। वो इंसान ठान लेता है कि मेरे को ये कर ले या जिद कर ले कि मुझे करना है, तो भाग्य की जरूरत नहीं होती है, वो पूरा पूरी तरह से कर्म भरोसे हो जाता है, अपने कर्म के ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है और कर्म के हिसाब से ही अपना काम करता है और उस हिसाब से उसकी तरक्की भी होती जाती है। फिर ये भाग्य रेखा हो या ना रेखा ना हो, उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर कुंड, हाथ में भाग्य रेखा किसी के नहीं है तो हम इसके बाद क्या सेकंड ऑप्शन देखते हैं कि बाकी के जो तीन रेखाएं हैं, मुख्य रेखाएं, जीवन रेखा, मस्तिष्क रेखा, हृदय रेखा, ये दोनों दोषपूर्ण है या दोष रहित है। अगर दोष रहित है तब तो बहुत अच्छा, भाग्य साथ देगा, कर्म करेंगे भाग्य अपने आप बनता जाएगा। अगर दोषपूर्ण है तो उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के अंदर उसकी स्थिति खराब होगी। और उसके बाद देखेंगे पर्वतों की स्थिति कितनी अच्छी है। अगर पर्वत स्ट्रांग है, जो कोई भी पर्वत, अगर एक पर्वत भी स्ट्रांग है तो भी वो इंसान सरवाइव कर सकता है। हथेली, यदि हथेली पर भाग्य रेखा के ऊपर ऊर्ध्वमुखी रेखाएं हो तो जातक जीवन में खूब भौतिक सफलता प्राप्त करता है। ऊपर की ओर निकलने वाली कोई रेखा, जैसे ये भाग्य रेखा और इसमें से ऊपर की ओर इस तरह से निकलने वाली रेखा, ये भाग्य में काफी ज्यादा उन्नति कराता है, सडनली गेन देता है। जैसे मनी गेन, प्रमोशन हो गया या किसी बेटर कंपनी में जॉब का ऑप्शन मिल गया, ऐसा अगर वो भाग्य रेखा से निकल रहा हो तो। गलती यहीं पर ये होती है कि बुध रेखा को भी कई लोग भाग्य रेखा की सपोर्टिव रेखा समझ लेते हैं। बस ये ये कंडीशन चेक करना होता है कि वो रेखा भाग्य रेखा से ही निकलने वाली हो। यदि हथेली में हल्की और धुंधली भाग्य रेखा अंकित हो तो जातक का जीवन संघर्षपूर्ण होगा। जैसा हमने लास्ट वाला हाथ देखा था, उसमें जॉन सर ने एक जगह पे पॉइंट किया था कि यहाँ पर इसकी भाग्य रेखा देखो हल्की हो गई है, तो वैसी हल्की वाली भाग्य रेखा भी होती है। इस हाथ में भी देखिए भाग्य रेखा ऊपर की ओर जाते जाते यहाँ पर पतला होता हुआ एकदम पतला हो गया यहाँ पे आके। मैं हटा देता हूँ, थोड़ा सा जूम करके आप लोग देख सकते हैं।
भाग्य रेखा यहाँ से सही गया, फिर मस्तिष्क रेखा के ठीक नीचे से पतला होते हुए ऊपर जाके हृदय रेखा में रुक गया है, लेकिन उसके सपोर्ट से पीछे दूसरी भी रेखा यहाँ पर निकली हुई है।
नहीं सर वो ये रेखा है।
यव बन रहा है, यव
हाँ देखो।
द्वीप बन गया ये,
हाँ डीप।
द्वीप से इसका गड़बड़ी होगा, इसका दिमाग बड़ा खराब हो जाएगा, भाग्य सपोर्ट नहीं करेगा। द्वीप बनना अच्छा नहीं माना जाता भाग्य रेखा में,
आगे सपोर्ट नहीं करेगा नहीं फैमिली में बहुत सा लोग मतलब कि चला जाएगा।
उसकी वजह से थोड़ा उसको डिप्रेशन भी होगा।
हम्म।
यदि भाग्य रेखा हथेली में दोहरी हो तो जातक अपने जीवन में आर्थिक संदर्भ में कम से कम दो क्षेत्रों से सफलता प्राप्त करेगा और जातक के आय में कम से कम तीन स्रोत होंगे, मल्टी सोर्स ऑफ इनकम जिसको कहते हैं। उसके लिए दो भाग्य रेखा चाहिए होता है। एक, एक ऐसा भाग्य रेखा मिलेगा सीधा और इसको टच करने वाले जीवन रेखा से कोई भाग्य रेखा आके इस तरह से टच करे, या उसके बगल से कोई भाग्य रेखा निकल के इस तरह से शनि पर्वत की ओर जाए, तो ये दोहरी भाग्य रेखा कहते हैं। दो भाग्य रेखा अगर किसी के हाथ में बन रही है तो इसके पास मल्टी सोर्स ऑफ इनकम होता है, एक फिक्स इनकम और दो पैसिव इनकम या एक पैसिव इनकम रहता ही है। ठीक है, ये एक बार चेक कर लेना, ये जिसके हाथ में भी होता है ना, देखना वो इंसान काफी अमीर होता है, पैसा तो उसके पास खूब रहेगा। अगला जैसा दिखाया था, भाग्य रेखा पर द्वीप का चिन्ह हो तो जातक को आयु, उस आयु के इस भाग में दुख और कलेश होंगे। इनका फैमिली से वियोग होता है, फैमिली का कोई मेंबर चला जाता है, या फिर कोई फाइनेंशियल लॉस भी होता है, पैसा स्टक हो जाना, फंस जाना।
हम्म। बारह साल तक।
द्वीप का बनना किसी भी मुख्य रेखा में अच्छा नहीं माना जाता। कोई भी मुख्य रेखा में अगर द्वीप बन रहा है, इट्स नॉट गुड. भाग्य रेखा शनि की उंगली में घुसकर घुस जाए तो जातक का वर्तमान समय संघर्षपूर्ण होता है। घुस जाए मतलब बिल्कुल अंदर तक इंटेक हो जाए,
किधर?
इस तरह से जाकर यहाँ पे आ जाए, इसके नीचे जो ये वाला पॉइंट है इसको भी क्रॉस करके ऊपर चला जाए भाग्य रेखा। तो भाग्य रेखा ऊपर जाए या फिर शनि के नीचे बॉटम में टच कर जाए, सिर्फ टच भी करे तो भी अच्छा नहीं माना जाता, भाग्य उल्टा हो जाता है ऐसे लोगों का।
नहीं सर ये बहुत सा आदमी का अपना अपना वो है।
और अगर ये अंडर चला जाता है तो वो नहीं है, लेकिन इसको खाना खाने का टाइम नहीं मिलता इसको। पैसा होगा लेकिन समय नहीं होगा खाने का।
अच्छा,
और फिर आप, आप मतलब अपना अपना मत है, है ना।
संघर्षपूर्ण जीवन कहते हैं इसको। हाँ हाँ हाँ,
हम लोग जब, हम लोग जब प्रेडिक्शन करता तो इसका मतलब कि खाना खाने का स-, पैसा है लेकिन खाना खाने का समय नहीं है इसके पास।
राइट। भाग्य रेखा यदि, भाग्य रेखा यदि हथेली में टूट टूट कर चल रही हो तो जातक का जीवन बहुत ज्यादा संघर्षपूर्ण होता है।
वो, वो
सिर्फ संघर्षपूर्ण नहीं कहेंगे, भाग्य रेखा टूटा होना बहुत अच्छा नहीं कहा जाता। इस तरह से गया रुक गया, फिर इस तरह से गया फिर रुक गया, फिर उसके बगल से ऐसे गया, इस तरह की भाग्य रेखा किसी के हाथ में बन रही है तो ये अच्छा नहीं माना जाता। इसमें डेफिनेटली इंसान के को मतलब कोई इंसान कोई काम स्थिरता से नहीं कर पाता है। जो भी काम करता है उसमें कहीं ना कहीं कमी रहता है, कहीं ना कहीं दिक्कत आती है और बीच में ही छोड़ देता है। ऐसे लोगों को बहुत सावधानी पूर्वक अपना काम चूज करना चाहिए।
नहीं। और फिर जो आपने ऊपर में बनाया ना जो लाइन,
हाँ,
वो फिर अलग हो जाता है, नीचे वाला लाइन।
नहीं यहाँ पे थोड़ा सा वैसा बन गया, ये ऐसा होना चाहिए था।
नहीं नहीं, और एक लाइन जो पहला आपने बनाया वैसे ही बनाना।
ये परिवर्तन होता है, ये चेंज हो जाता है, चेंज आता है।
हम्म। नहीं, ये ऐसा ऐसा जो जाता है ना, तो इसका मतलब है कि जहाँ वो काम छोड़ा ना,
हम्म,
फिर वापस रिपीट वही काम में फिर वो जाएगा,
अच्छा,
वापस रिटर्न वही जॉब करेगा वो,
ओ एक मिनट,
और थोड़ा नीचे होना चाहिए ऊपर वाला लाइन।
हाँ और थोड़ा सा नीचे हो तब, तब ये वापस जॉब करेगा।
हम्म।
टूटा भाग्य रेखा भी दिखेगा आप लोग, जब आप लोग का-, काउंसलिंग करेंगे ना, टूटा भाग्य रेखा दिखेगा। टूटा भाग्य रेखा थोड़ा सा रहता है कॉम्प्लिकेटेड। ऐसा, ऐसे व्यक्ति को ना हमेशा जब भी वो बात करने आएगा ना, देखिएगा वो हमेशा अपना चेहरा साफ करता रहेगा ऐसे, उसको पसीना बहुत आएगा और ऐसा अपने बाल को ठीक करेगा। मतलब उसका बॉडी लैंग्वेज ऐसा होता है ना, बहुत छटपटाहट वाला होता है, मतलब वो किसी भी तरह से स्टेबल नहीं है, उसके बॉडी लैंग्वेज से वो पता चल जाता है। यदि भाग्य रेखा मोटी हो तो जातक का संपूर्ण जीवन ही कष्ट में होता है। ये जितना पार्ट मोटा रहेगा उतना पार्ट होता है। बहुत कम लोगों का होता है कि एकदम मोटा सा एकदम निकल के एकदम थिकनेस वाला भाग्य रेखा इस तरह से बने, ऐसा हमेशा नहीं होता है। एक भाग्य रेखा मैंने देखा है, यहाँ से ये थिकनेस पतला है, फिर बीच में यहाँ से यहाँ तक जो है ना बहुत ज्यादा मोटा है, थिकनेस बहुत ज्यादा है इस तरह से।
फिर वापस उसके ऊपर से फिर पतला हो गया। तो पर्टिकुलर ये टाइम जोन जहां पर इसका थिकनेस मोटा हो रहा है, ये संघर्षपूर्ण हो जाता है। संघर्षपूर्ण हो जाता है मतलब कैसा समझिए कि एक इंसान को अगर आप कीचड़ में चलने के लिए बोले तो कैसे चलेगा, बिल्कुल वैसे ही दलदल में फंसे वाले, फंसे रहने वाली स्थिति बन जाती है। इसके लाइफ में गति जो है वो बहुत स्लो हो जाती है, सही तरीके से वो आगे नहीं बढ़ पाता। पर्टिकुलर टाइम पीरियड के दौरान इसको ऐसा होता है। अगर पूरा ही रेखा, मतलब पूरी भाग्य रेखा शुरू से लेकर अंत तक ऐसा ही थिकनेस है, तब तो भैया इसका बस भगवान बचाए। यदि भाग्य रेखा जहां से टूट रही हो वहीं से थोड़ा हटके पुनः प्रारंभ हो रही हो तो उम्र के उसी पड़ाव पर जहां से भाग्य रेखा टूट पुनः प्रारंभ हुई है, टूटकर जातक का इस आयु में व्यवसाय अथवा नौकरी में परिवर्तन होता है, जो मैंने अभी भी बात कही थी। ऐसा हाथ दिखेगा और ऐसा हाथ आपको रेगुलर दिखेगा, ये, ये, और ऐसे लोग ज्यादातर आपके पास आएंगे, मतलब ऐसे लोग ज्यादातर एस्ट्रोलॉजर्स के पास जाते हैं। इनके लाइफ में बहुत बहुत मेजर डिसीजन लेना रहता है, चेंज आता है, या तो ये जॉब चेंज करते हैं या तो स्थान परिवर्तन, नौकरी में ही जॉब की वजह से स्थान परिवर्तन करना पड़ता है, या तो पूरी तरह से स्ट्रीम ही बदल देते हैं। किस कोई सिविल किया हुआ रहता है तो उस, वो कंप्यूटर साइंस में कन्वर्ट हो जाता है, या कोई मैकेनिकल किया रहता है वो भी कंप्यूटर साइंस में कन्वर्ट हो गया, तो ये वाला कंडीशन बनता है। ये ऐसा व्यक्ति पूरी तरह से अपना स्ट्रीम, अपना विषय, उसका सोचने का तरीका, सब कुछ उसका बदलने लग जाता है। ये एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाता है। भाग्य रेखा जहां से टूट रही हो वहीं उस स्थान पर वर्ग का चिन्ह हो तो जातक की उस आयु में आर्थिक क्षति से रक्षा होती है। जहां पर टूटे, टूटी भाग्य रेखा है और साथ में अगर किसी भी तरह से रेक्टेंगल बन जा रहा है तो वो इंसान बच गया, सेफ। ये जो रेक्टेंगल बनने की वजह से जो उसको नुकसान होने वाला था अब नहीं होगा। उस टाइम पे उसको कहीं ना कहीं से सपोर्ट मिल जाएगा, या तो किसी फैमिली मेंबर के सहयोग से या किसी दोस्त के सहयोग से इस, इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में उसको हेल्प मिल जाएगा। इसके बाद <clears throat> नेक्स्ट पेज, यदि भाग्य रेखा लहरदार हो तो जातक अस्थिर जीवन यापन करने वाला होता है। ये वाला बड़ा ही प्रॉपर है, ये वाला भी देखा हुआ है। लहरदार जीवन रेखा, उसकी हाथ की रेखा ऐसी है।
ठीक है, ये लहरदार इस तरह की भाग्य रेखा बने तो ऐसे लोगों के जीवन में बहुत अप्स एंड डाउन्स रहता है। इनके साथ एक ही समस्या होती है, इनके पास पैसा आता है और पैसा खर्च कर देते हैं, भविष्य के लिए कुछ नहीं रखते। इनके अंदर एक बहुत ही ये आ, मतलब ऑड स्थिति होती है। इनको हमेशा करना ये चाहिए कि अगर पैसा आ रहा है तो कम से कम टेन परसेंट म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करके रखे, ताकि जब उसका रेनी डे हो तो वो थोड़ा सेफ बचा रहे। इसके लाइफ में फाइनेंशियल कंडीशन बहुत अप्स एंड डाउन्स आता है। भाग्य रेखा के अंत में रेखा द्विमुखी हो तो जातक का जीवन संघर्षपूर्ण होता है। ये अंतिम जीवन में जाके थोड़ा संघर्षपूर्ण हो सकता है, अगर ये अंत यहाँ पे हुआ और इस तरह का वी का चिन्ह बन रहा है, ठीक है, ये अंतिम काल में जाके थोड़ा सा हो सकता है। लेकिन मैंने अक्सर देखा है आ, जिनका ये जो वी वाला साइन आता है लास्ट में दो भागों में स्प्लिट होता हुआ भाग्य रेखा, रिटायरमेंट के बाद ये लोग थोड़ा संघर्ष करते हैं। संघर्ष इस किस तरह से करते हैं, पैसा वैसा इनके पास आता है, रिटायरमेंट के बाद नेम फेम भी मिलता है, लोगों के साथ अपना समय अच्छे से स्पेंड करते हैं, बैठे अपने मतलब बुढ़ापे में देखना बहुत सारे लोगों के साथ दोस्ती यारी बड़ा बड़ा जमा के बैठते हैं। लेकिन इनके साथ एक ही इशू हो जाता है कि अगर ये रिटायरमेंट के बाद भी कुछ काम नहीं करते हैं तब इनके मन में थोड़ा सा डिप्रेशन आता है या अकेलापन महसूस करने लग जाते हैं। ठीक है, इसीलिए इस उम्र के लोगों को मैक्सिमम होना चाहिए कि अपना एक सर्कल बनाए, दोस्ती यारी रखे और सबके साथ जो एक एक सोशल होके रहना वो करे, तो ऐसे लोगों को अपना बुढ़ापे में दिक्कत नहीं होती। इसका कनेक्शन डायरेक्टली बुढ़ापे के साथ होता है। संघर्ष वाली बात ऐसे लोगों का नहीं देखा मैंने। पैसा तो आता है, देखो संघर्ष अगर किसी से भी आज के डेट में पूछेगा वो बोलेगा मैं संघर्ष कर रहा हूँ, भले जितना ही पैसा हो, लेकिन वैसा नहीं होता कि बिल्कुल सड़क में आ गया हालत एकदम खराब हो गई, ऐसा नहीं होता। यदि चंद्र पर्वत से कोई रेखा आकर भाग्य रेखा में मिल रही हो तो जातक का बाहर के व्यक्ति के द्वारा भाग्योदय होगा अथवा विवाह या स्त्री संबंध से जातक का भाग्योदय होगा। जो जॉन सर ने कहा था वो भी और जो मैंने कहा था वो भी। यदि चंद्र पर्वत से कोई रेखा शाखा आके इस तरह से भाग्य रेखा में कनेक्ट हो रही है तो ऐसे व्यक्ति को विवाह के बाद भाग्योदय होने की संभावना रहती है और ऐसा व्यक्ति को बाहर से भी लोगों का सपोर्ट मिलता है और विदेश में भी जाके ऐसा व्यक्ति अच्छा करता है, बहुत अच्छा करता है।
लेडीज लोग का भी सपोर्ट मिलता है,
लेडीज लोग का भी सपोर्ट करता है।
औरत लोग का सपोर्ट मिलता है इसको, या बीबी का, या कोई उसका बॉस होगा औरत,
यस, फीमेल्स, फीमेल्स का सपोर्ट।
फीमेल।
<clears throat> यदि चंद्र पर्वत से कोई पर्वत से आकर कोई रेखा भाग्य रेखा को काट रही हो तो जातक को का किसी बाहरी, बाहर के व्यक्ति द्वारा आर्थिक नुकसान होगा। यह एक दुर्भाग्य सूचक होता। काटना नहीं चाहिए, बस भाग्य रेखा को दूसरी सपोर्ट रेखा अगर काट रही है तो यह अच्छा नहीं माना जाता। इस तरह अगर कट करके आगे निकल जाए, ये लॉस का सिम्टम होता है। यहाँ पे लॉस आता है पर्टिकुलर जिस जोन में जिस टाइम पे कट हुआ है उस टाइम पे इसकी ये किसी को या तो पैसे उधार देता है, पैसे आते नहीं है, या कहीं पे पैसे लगाता है वो पैसे डूब जाते हैं। <clears throat> हथेली में कोई रेखा,
लड़की ये ये चंद्र पर्वत से गया ना तो लड़की का ऊपर से पैसा इसका लॉस होगा।
हाँ लड़की का ऊपर से, लड़की की वजह से।
हाँ।
हथेली में कोई रेखा भाग्य रेखा के सहायक रेखा बनकर चल रही हो तो यह रेखा जातक के भाग्य उदय में सहायक होगी। जातक को किसी बाहर की, बाहर के व्यक्ति द्वारा अथवा बाहरी स्थान से सहयोग मिलेगा। ये बाहरी सिर्फ नहीं, ये बहुत सारा सपोर्ट देता है, ये बहुत अच्छा फाइनेंशियल सपोर्ट देता है। एक आदमी के हाथ में मैंने देखा था कैसा भाग्य रेखा के पैरेलल इस तरह से या इस साइड से कहीं से भी, हालाँकि ये कभी ऐसा नहीं हो, मैंने अभी तक नहीं देखा कि पूरा नीचे से चालू होकर एकदम लास्ट में यहाँ तक जाए, ये बीच में कहीं उदय होता है। पर्टिकुलर कुछ टाइम पीरियड के लिए इसका, इसकी शुरुआत होती है और पर्टिकुलर उस टाइम पीरियड में व्यक्ति के पास पैसे का फ्लो डबल हो जाता है या कोई पैसिव इनकम या एक्स्ट्रा इनकम इसका चालू हो जाता है, और जितनी लंबाई उसकी रहती है पर्टिकुलर उतना ही टाइम ये जो है पैसिव इनकम करता है, साइड वाइज इनकम इसका चलता रहता है। फिर जैसे उसका टाइम खत्म, मतलब ये रेखा खत्म हो जाती है, फिर उसके बाद फिर वो नॉर्मल स्पीड पे आ जाता है। यदि इसके बाद आते हैं, हथेली में जिस पर्वत से रेखा आकर भाग्य रेखा को काटती है उसी पर्वत से संबंधित समस्याओं का कष्ट जातक के जीवन में आते हैं। अब भाग्य रेखा को काटने वाली बहुत सारी रेखाएँ हो सकती हैं, दूसरे दूसरे पर्वतों से आके हो सकती हैं। अब जैसा जिस पर्वत का सिग्निफिकेंस है, गुरु का जैसा जो नेचर है, यहाँ से कोई रेखा अगर इस तरह से आके काट दे रही है तो ऐसे व्यक्ति को अपने गुरुजनों से यानी उम्र से में बड़े इंसान के से लॉस हो सकता है, नुकसान हो सकता है। शनि की ओर से यहीं से निकले कोई रेखा का इस तरह से काट रही है तो काम की जगह पर जहाँ वो जॉब करता है वहाँ पर किसी व्यक्ति की वजह से इनको लॉस हो सकता है। सूर्य के यहाँ से अगर कोई रेखा के इस तरह से भाग्य रेखा को काट रही है तो सरकार द्वारा लॉस कराना, जितना मिलना चाहिए वो नहीं मिलता।
सरकार द्वारा वो चीजें नहीं मिल पाती। अगर बुध के पर्वत से आके कोई रेखा इस तरह से कट कर रही है तो ऐसे व्यक्ति को बिजनेस में लॉस या फिर किसी इन्वेस्टमेंट की वजह से लॉस होना। मंगल पर्वत से अपने भाइयों से विवाद या भाइयों द्वारा लॉस या किसी प्रॉपर्टी में लॉस। चंद्रमा से वो तो बताई है क्या होता है। और शुक्र पर्वत से भी एग्जैक्टली सेम चीज होता है, किसी ऑपोजिट सेक्स वाले इंसान के साथ की वजह से नुकसान होना या फिर उनका लॉस होना,
ससुराल की तरफ से भी।
ससुराल वालों की वजह से भी।
ससुराल हम्म।
निकट संबंधी इसको कहा जाता है, ससुराल वाले सबसे निकट संबंधी होते हैं। <clears throat> शुक्र पर से कोई रेखा अगर भाग्य रेखा से मिले तो जातक का निकट संबंधी द्वारा या सहयोग में भाग्योदय होता है। अगर शुक्र पर्वत से निकल के जुड़ जाती है यहाँ पे आके तो ऐसे लोगों को ससुराल का सपोर्ट मिलता है या कोई निकटतम संबंधी का सपोर्ट मिलता है।
और ऐसा लोग घर जवाई भी हो सकते हैं।
ऐसा वाला लोग घर जमाई भी हो सकता है। देख लो भाई किसी के हाथ में है तो नहीं, <laughs> नहीं पता लगा घर जमाई होना पड़ा। ये शुक्र पर्वत से कोई रेखा आकर भाग्य रेखा को काट रही है तो जातक को निकट संबंधी से कष्ट होगा, जो अभी ऑलरेडी बता दिया मैंने। हथेली में मस्तिष्क रेखा पर भाग्य रेखा रुक रही हो तो जातक को मस्तिष्क रेखा से किसी निर्णय के कारण व्यवसाय या नौकरी में कष्ट होता है, ये तो ऑलरेडी बता चुका हूँ। भाग्य रेखा हृदय रेखा पर चलते चलते रुक जाती है तो जातक को मन के किसी भावनात्मक निर्णय के कारण व्यवसाय में अथवा नौकरी में कष्ट होगा, अथवा जातक के विपरीत लिंगी व्यक्ति से अथवा किसी स्त्री से कष्ट होगा। चलते चलते रुक जाना सडनली, या उससे पहले भी, अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, यहाँ पे अगर रुक जाता है तो किसी तरह का इमोशनल ट्रॉमा नहीं होगा, लेकिन जब ये टच कर जाता है और उसके बाद फिर नहीं बढ़ता, तब ये इमोशनल ट्रॉमा में बदलता है और वो एक बहुत गलत डिसीजन हो जाता है। हथेली के यदि तीन या तीन से अधिक भाग्य रेखा हो तो जातक के जीवन में आर्थिक रूप से भाग्योदय में संघर्ष करना पड़ता है। तीन रेखाएँ अगर बनती हैं तो दो तो अच्छी होती है, लेकिन तीन होना ये अच्छा नहीं होता। एक इस तरह, एक इस तरह, और तीसरा जो है ये जाकर इसमें टच हो जाए, और दूसरा दो नंबर वाला भी अगर इसके तीनों एक जगह पे टच हो जाए, ये थोड़ा सा गड़बड़ी वाला होता है। टच नहीं होना चाहिए। अगर दो टच होते हैं, मतलब इसको इधर वाले को छोड़ के, ये अगर इंडिविजुअल है और इधर वाला आके सिर्फ टच कर रहा है तब तो थोड़ा ठीक है, ये इतना ज्यादा भाग में लॉस नहीं कराता है। लेकिन अगर तीनों आके एक ही जगह पे टच हो जा रहे हैं ना इस तरह से भाग्य रेखा में, तो ये गड़बड़ी पैदा करेगा, ये अच्छा नहीं माना जाता, ये लॉस करवाता है।
हथेली में आड़ी रेखाएं भाग्य रेखा को काट रही हो तो जातक के व्यवसाय या नौकरी में बाधा आती है। आड़ी रेखाएं इससे पहले ही दिखाया था मैंने, इसके पहले वाले क्लास में। इस तरह से स्ट्रेट कट हो जाए, जैसे यहाँ कटा हुआ है, यहाँ पे कटा हुआ है, यहाँ कटा हुआ है, इस तरह से कट जहां जहां बन रहा है उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में काम से रिलेटेड, पैसों से रिलेटेड रुकावट ऐसे लोगों को देखना पड़ता है और फिर कुछ समय के बाद वापस ठीक हो जाता है। अगर आगे भाग्य रेखा कंटिन्यू है तो, अगर आगे भाग्य रेखा रुकी गई है तो फिर वो बहुत बड़ा लॉस माना जाएगा। यदि हथेली में कमजोर भाग्य रेखा के सहयोगी रेखा साथ में चल रही हो तो जातक की समस्या बाधाएं कमजोर हो जाती हैं, अर्थात यह रेखाएं भाग्य रेखा की सहायता करती है जिससे परेशानियां कुछ कम हो जाती हैं। कमजोर मतलब पतली रेखा है भाग्य रेखा, और उसमें कभी कुछ किधर से भी एक सपोर्ट रेखा बन जाती है, तो पतली भाग्य रेखा भी जो है अच्छा रिजल्ट देने में सहयोग करता ही है। पतली पतली भाग्य रेखा का जो सिग्निफिकेंस होता है कि किस्मत उतना ज़्यादा सपोर्ट में नहीं है, लेकिन सपोर्टिव रेखा होने की वजह से ऐसे लोगों को किसी न किसी सहयोग मिलता है, स्पेशली दोस्तों का, बंधुओं का, मित्रों का सपोर्ट मिलता है। अगर भाग्य रेखा कमजोर है तो। भाग्य रेखा भी स्ट्रांग है और सपोर्टिव रेखा भी स्ट्रांग है तो फिर फिर किसी की जरूरत ही नहीं। यदि कोई भाग्य रेखा की ओर अग्रसर रेखा शनि पर्वत तक चल तक नहीं पहुंच रही हो तो जातक का आर्थिक रूप से बुढ़ापा खराब होगा। जो पहले भी अभी अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे कही बात है, ये हृदय रेखा टच होने से पहले ये रुक जाती है, तो ऐसे लोगों को बुढ़ापे में हालत खराब होती है, पैसे की तंगी आ जाती है बुढ़ापे में। अक्सर ऐसे लोग क्या गलती कर बैठते हैं ना, ये सब अपना सब कुछ अपने बच्चों को दे के चले जाते हैं, उससे भी लॉस हो जाता है। सामान्यतः पुरातन विद्वान गृहस्थ स्त्री के हाथ में भाग्य रेखा का होना स्त्री के धन प्राप्ति की लालसा को होना बताता है। यानी ऐसे अगर किसी के स्त्री में, किसी के मतलब फीमेल के हाथ में अगर भाग्य रेखा बहुत सुंदर बनी हुई है लेकिन वो हाउस वाइफ है, तो उसकी वजह से इनके पति का की तरक्की होने की संभावना बढ़ जाती है। और कई हाउस वाइफ तो बस हाउस वाइफ होते हुए भी कुछ ना कुछ ऐसा काम कर लेती हैं जिससे इनका इनकम चालू हो जाता है। भाग्य रेखा मध्यमा उंगली के प्रथम पोर तक पहुंच रही हो तो यह योग जातक की दुर्घटना होने के ओर इशारा करता है।
पूरा स्ट्रेट यहाँ से निकल के यहाँ तक पहुँच जाता है तो ये भी रेयर टू रेयर केस है। Zero point zero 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 one percent, बहुत रेयर केस, ऐसा दिखता नहीं है। तो ये अचानक होने वाली दुर्घटनाओं को दिखाता है। तो ऐसे लोगों का कभी थोड़ा सा बहुत सावधानी पूर्वक two wheeler, four wheeler, four wheeler specially गिरने से ऐसे लोगों को समस्या होती है। किसी ऊंचाई से गिरने से चोट लगती है, सीढ़ियों से गिरने से चोट लगती है। टू व्हीलर से इतना नहीं, लेकिन जैसे कि ऐसे कहता ना कि आप कहीं ऊंचे से गिर जाते हैं स्लिप करके, छत से गिर जाना पतंग उड़ाते हुए, वैसा। यदि रेखा लहरदार हो तो जीवन में उतार चढ़ाव तो बता ही दिया। <clears throat> चंद्र पर्वत से कोई शाखा आकर भाग्य रेखा में मिल रही हो तो जातक की विदेश यात्रा अथवा दूरस्थ यात्रा का हो क्या योग होता है, जो ऑलरेडी मैंने बता दिया। चंद्र पर्वत से कोई रेखा आके इस तरह से कनेक्ट होता है तो सॉरी क्रॉस हो गया, सिर्फ टच होता है तो विदेश यात्रा होता है, विदेश जाकर लाभ भी होता है। भाग्य रेखा में यदि त्रिकोण का चिन्ह हो तो जातक यह समय आर्थिक रूप से उन्नति कारक होगा। जैसा ये वाला त्रिकोण, ये राहु वाला त्रिकोण भी हो या छोटा दूसरा भी त्रिकोण इस तरह से बना हुआ हो तो भी उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में इसको शॉर्ट इनकम और शॉर्ट में अच्छा इनकम, झटके में फटके में इनकम देने वाला होता है। बड़ा वाला ट्रायंगल है तो वो तो देगा ही, उसके अलावा छोटे ट्रायंगल भी अच्छा खासा इनकम दे देते हैं अचानक से। भाग्य रेखा की शाखा जिस पर्वत पर भी जाती है उस पर्वत के गुणों से संबंधित उन्नति जातक के जीवन में होता है। कैसे? <clears throat>
सर सर ये जो आपने छोटा ट्रायंगल बनाया था, वो छोटा ट्रायंगल कौन सा एज पर आया?
हाँ, एज, <clears throat> एज वाला लास्ट, सबसे लास्ट में बताएँगे, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ।
अच्छा।
यहाँ पर जो है,
हाँ, ये जो आपने ट्रायंगल बनाया।
अगर भाग्य रेखा यहाँ से शुरू हो रही है और ये हमारा शुक्र पर्वत है, यहाँ से बुध के पर्वत में एक स्ट्रेट लाइन इस तरह से खींचेंगे तो ये क्या, <clears throat> ये क्या हो गया, थर्टी फाइव का एज, थर्टी फाइव का एज यहाँ पर है।
हाँ राइट। हाँ राइट।
तो आफ्टर थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव और पाँच साल और जोड़ लीजिए, फोर्टी के एज में इसको फोर्टी से फोर्टी फाइव तक इसका इनकम अच्छा होगा, इसको पैसा अच्छा आएगा। आपके हाथ में है क्या?
हाँ सर, है तो शायद।
तो खुश हो जाइए।
इस उम्र में घर बनाया था क्या आप?
फोर्टी टू फोर्टी फाइव के एज में हाँ घर बना। शायद मेरा घर फोर्टी टू फोर्टी फाइव के एज में एटलीस्ट घर का प्लॉट तो उसी समय खरीदा, अगर नहीं
है ना?
हाँ, कुछ प्राप्ति हुआ था।
भी बना तो प्लॉट खरीदा।
हाँ वही।
हाँ,
हाँ।
घर का तो इफेक्ट आएगा ही, वो तो ट्रायंगल देगा ही, लेकिन उसके अलावा अगर आदमी के हाथ में अगर पाँच होगा तो पाँच घर थोड़ी कर देगा वो, वो तो इन्वेस्टमेंट करेगा ना, पैसा कहीं पर कहीं ना वे, वो उसका पैसा बढ़ाने के लिए लगाएगा।
ये जिसका हाथ है कितना उम्र का है सर ये?
ये बच्चा है इक्कीस या बाईस साल का,
ये क्या पेरेंट्स से अलग है क्या?
पेरेंट्स से अलग है, मतलब बाहर पढ़ता है, अभी पढ़ाई कर रहा है।
हम्म। जस्ट अलग है ना पेरेंट्स से।
हाँ, भाग्य रेखा से, भाग्य रेखा से कोई रेखा नीचे की ओर जा रही हो तो यह शाखा जातक को आर्थिक नुकसान अथवा आर्थिक कष्ट होने की सूचना को दिखाता है।
जॉन सर आपने ये क्या?
नीचे की ओर डाउनवर्ड अगर कोई रेखा निकल रही है, इस तरह से नीचे की ओर निकलने वाली कोई रेखा इस तरह से हो रही है तो ये लॉसेस देता है, फाइनेंशियल लॉसेस। भाग्य रेखा के प्रारंभ में यदि द्वीप हो तो जातक के माता अथवा पिता दोनों की जातक में बचपन में मृत्यु हो जाती है या फिर छोड़ देते हैं। ये मृत्यु वाला तो मैंने नहीं देखा, लेकिन ये वाला मैंने किसी अनाथ के हाथ में देखा था, मतलब वो अनाथालय में बड़ा हुआ है, माता पिता इसको छोड़ के गए थे पालने में, या इसकी माँ भी हो वही छोड़ के चली गई थी। एक हाथ, ये, ये अनाथालय में बड़ा हुआ बच्चा है, मतलब इन, ऐसे लोगों को बचपन में ही इनके माता पिता त्याग देते हैं।
कौन सा? ये जो ये दो दो रेखा होने से।
द्वीप होने से, द्वीप यव जो आप बोले ना, द्वीप बन जाए, इस तरीके का द्वीप बन जाए
हम्म। हाँ। हम्म।
स्टार्टिंग में ही, तो ऐसा होता है।
हम्म। नहीं नहीं, या तो माँ डेथ हो गई या तो बाप डेथ हो गई।
हाँ, माँ बाप का डेथ भी होता है, ये भी एक ऑप्शन है।
हम्म।
और दूसरा ऑप्शन ये भी कि ऐसे लोग अना, अनाथ, हाँ, अनाथालय में पड़े होते हैं।
और, और बहुत बहुत दुख, बहुत दुख होता है।